ग्यारह हजार छात्रों को नुकसान हुआ है जो OBC समाज से आते हैं, जो डॉक्टर्स नहीं बन पाएंगे। वो भी इस परिस्थिति में इस समय हो रहा है जब भाजपा और आरएसएस के द्वारा यह प्रचारित किया जा रहा है, किया जाता है सर्वत्र कि देश के प्रधानमंत्री स्वयं OBC समाज से आते हैं। नीट के लिए जो ये कानून बनाया गया है, इसमें भी सरकार को मुंह की खानी पड़ेगी और बहुजन समाज का, OBC समाज का जो वाजिब हक है, उनका जो आरक्षण पे अधिकार है, संविधान के द्वारा, बाबा साहब अंबेडकर के संविधान के द्वारा जो प्रदत्त आरक्षण का हमें अधिकार प्राप्त है, वो अक्षरशः पालन होगा। बिहार की सरकार की बात कीजिए या केंद्र सरकार की बात कीजिए, ये सिर्फ दलित विरोधी नहीं है, ये OBC विरोधी भी है, ये माइनॉरिटी विरोधी भी है, ये शेड्यूल कास्ट विरोधी है, शेड्यूल ट्राइब विरोधी है, ये युवा विरोधी है।
प्रशांत जी, Tejashwi yadav ने एक ट्वीट किया है जिसमें उन्होंने जिक्र किया है कि नीट में कैसे OBC का आरक्षण जो है वो खत्म कर दिया गया है। क्या कहते हैं, किस तरह की सरकार जो है वो लगातार आरक्षण जो है वो खत्म कर रही है?
देखिए, आप तेजस्वी जी की राजनीति को देखिएगा, राजनीति का जो उन, उनकी जो विचारधारा है, उनकी जो नीति है, उनके जो सिद्धांत हैं, हमारी पार्टी की जो नीतियां हैं, जो सिद्धांत हैं, जो विचारधारा है, हमारे सर्वमान्य नेता आदरणीय लालू जी की जो नीतियां हैं, जो सिद्धांत है, जो विचारधारा है, राष्ट्रीय जनता दल का बुनियाद ही है सामाजिक न्याय, समाजवाद और धर्मनिरपेक्षता। आप देख रहे हैं जिस प्रकार जो नीट की परीक्षा के लिए जो केंद्र सर-, सरकार ने जो नोटिफिकेशन जारी किया, एक तरह से कानून बना दिया है। आप पिछले चार साल का रिकॉर्ड देखिएगा तो लगभग ग्यारह हज़ार सीटों की कमी आई है OBC छात्रों के लिए। ग्यारह हज़ार छात्रों का हम ग्यारह हज़ार छात्रों को नुकसान हुआ है जो OBC समाज से आते हैं, जो डॉक्टर्स नहीं बन पाएंगे। वो भी इस परिस्थिति में इस समय हो रहा है जब भाजपा और आरएसएस के द्वारा यह प्रचारित किया जा रहा है, किया जाता है सर्वत्र कि देश के प्रधानमंत्री स्वयं OBC समाज से आते हैं। अभी जो हाल फिलहाल में ही जो केंद्रीय मंत्रिमंडल का विस्तार किया गया है, उसमें गाजे बाजे के साथ इस बात को प्रचारित किया गया, प्रसारित किया गया है कि सत्ताईस OBC मंत्रियों को शामिल किया गया है मंत्रिमंडल में। मैं भाजपा और आरएसएस की इस सरकार से पूछना चाहता हूं कि क्या इन सत्ताईस मंत्रियों को इसलिए मंत्रिमंडल में शामिल किया गया था कि OBC के सत्ताईस प्रतिशत आरक्षण को आप इनके माध्यम से ही काट दें? हम लोग संघर्ष के करने वाले लोग हैं, संघर्ष की राजनीति करते हैं, समाजवादी विचारधारा से ओतप्रोत लोग हैं। माननीय नेता प्रतिपक्ष ने बिल्कुल भी समय नहीं गंवाते हुए इस मुद्दे को उठाया है। आप निश्चिंत रहिए, जिस प्रकार थर्टीन पॉइंट रोस्टर के खिलाफ माननीय नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी जी सड़क पर उतरे थे और सरकार को अपने इस कानून से वापस पैर पीछे खींचना पड़ा था, नीट के लिए जो ये कानून बनाया गया है, इसमें भी सरकार को मुंह की खानी पड़ेगी और बहुजन समाज का, OBC समाज का जो वाजिब हक है, उनका जो आरक्षण पे अधिकार है, संविधान के द्वारा, बाबा साहब अंबेडकर के संविधान के द्वारा जो प्रदत्त आरक्षण का हमें अधिकार प्राप्त है, वो अक्षरशः पालन होगा। और माननीय नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी जी इसमें अपना एक बेहतरीन नेतृत्व प्रदान करेंगे।
दलित विरोधी सरकार है क्या?
देखिए, आपने बिल्कुल सही सवाल उठाया। ये सरकार सिर्फ, आप चाहे बिहार की सरकार की बात कीजिए या केंद्र सरकार की बात कीजिए, ये सिर्फ दलित विरोधी नहीं है, ये OBC विरोधी भी है, ये माइनॉरिटी विरोधी भी है, ये शेड्यूल कास्ट विरोधी है, शेड्यूल ट्राइब विरोधी है, ये युवा विरोधी है, ये प्रोफेशनल्स के विरोधी हैं, ये साइंटिफिक अप्रोच एक जो देश का होता है उसके विरोधी हैं। आप किसी भी फील्ड को देखिए, जब से ये सरकार केंद्र में 2014 में आई है, मोदी सरकार आई है, किस प्रकार दलितों पर अत्याचार बढ़े हैं अलग अलग राज्यों में। गुजरात का उदाहरण ले लीजिए, राजस्थान का उदाहरण ले लीजिए, आप मध्य प्रदेश का उदाहरण ले लीजिए, यहाँ तक कि आप बिहार का उदाहरण ले लीजिए, हर जगह दलितों पर अत्याचार बढ़े हैं। जब भी लोकतांत्रिक तरीके से इन लोगों ने अपने अधिकारों के लिए आवाज़ उठाई है, सड़क पर उतरे हैं, उन्हें हर जगह लाठियां खानी पड़ी हैं, पुलिसिया दमन का उन्हें सामना करना पड़ा है। OBC समाज की भी अभी जैसे मैंने बात की है, लगातार उनके भी अधिकारों का हनन किया जा रहा है, चाहे वो विश्वविद्यालय हो, चाहे प्रमोशन का मामला हो या फिर NEET की परीक्षा में आरक्षण का मामला हो। तो और जिस आप जिस भी क्षेत्र को उठाइए, जिस भी फील्ड को उठाइए, हर जगह ये सरकार एक तरह से अपने ही देश के लोगों को, जिनके मत से ये सरकार में आई है, सत्ता में आई है, उन्हें प्रताड़ित करने का काम कर रही है और उनके अधिकारों का हनन कर रही है।
लेकिन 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 चाहे कन लेकिन चाहे कन्हैया कुमार हो या फिर और भी कई नेता है, Tejashwi yadav भी युवा, जो युवा नेता है, जो विपक्षी पार्टी के नेता है, वो लगातार मोदी सरकार से आग्रह करते हैं कि आरक्षण दिया जाए, लेकिन जिस तरह से आप बोल रहे हैं जो आरक्षण खत्म किया जा रहा है, तो ये सरकार किसी विपक्षी पार्टी की सुनती नहीं है क्या?
देखिए, अभी जो वर्तमान सरकार केंद्र में है वो आप जानते हैं कि आरएसएस के एजेंडे पर ही चलती है। आरएसएस का क्या एजेंडा रहा है भारत को लेकर, उस क्या उनकी सोच है, किस प्रकार के समाज का वो निर्माण करना चाहते हैं, ये किसी से छुपी हुई बात नहीं है। जिस प्रकार से इस सरकार में इस 2014 के बाद से लगातार जिस प्रकार संवाद की कमी की गई है, चाहे आप सदन के पटल में देख, संसद में देखिए, चाहे आप विधानसभा में देखिए, प्रश्नकाल को गायब कर दिया जा रहा है, इस संसद की अवधि को कम किया जा रहा है। जिस प्रकार से मीडिया के कुछ वर्ग हमेशा विपक्ष से ही सवाल कर रहे हैं, जबकि सत्ता पक्ष से सवाल होना चाहिए। इनका रवैया शुरू से तानाशाही रहा है, हिटलर को मानने वाले ये लोग हैं। इनसे आप लोकतांत्रिक मूल्यों की बात नहीं कर सकते हैं, लोकतांत्रिक प्रक्रिया में इनका बिल्कुल विश्वास नहीं है। विपक्ष के पास सीमित संसाधन होती हैं, होते हैं, विपक्ष की सीमित शक्तियां होती हैं, लेकिन जो भी शक्तियां हमें संविधान के द्वारा प्रदत्त की गई हैं, विपक्ष मजबूती से हर एक मुद्दे को उठा रहा है, सड़क पर उठा रहा है, सदन में उठा रहा है। हम अपना संघर्ष जारी रखेंगे और इस तानाशाही, आताताही, जनविरोधी सरकार को अपना कदम पीछे हटाने पर हम मजबूर करेंगे और इसके लिए लगातार प्रयासरत रहेंगे।
शुक्रिया।